क्या आप लोग बता सकते हैं कि मैं आज आप लोगों के साथ कौन सी प्लेस का टूर प्लैन शेयर करने जा रही हूँ गेस गेस तो वहाँ प्लेस है दे वर्ल्ड स्टॉलेस टैचो आफ यूनिटी तो आप सभी लोग बहुत ही एक्साइटेड होगे यह जानने के लिए कि कैसे टूर प्लैन करें इस वीडियो के थूँ मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूँगी साथ ही साथ मैं आप लोगों के साथ दूरिंग टूर प्लैन हमने कौन सी कौन सी मिस्टेक की जो की आप ना करें वो भी बताऊंगी जब भी मैं कोई टूर प्लैन करती हूँ तो सबसे पहले होटेल बुकिंग और फिर ट्रेन या फ्लाइट बुकिंग करती हूँ और उसके बाद मैं आइटिनरी बुक करती हूँ और यही फर्स्ट मिस्टेक मैंने इस टूर को प्लैन करते वक की क्योंकि मैंने संडे और मंडे टू डेज का स्टैच्यो आप यूनिटी का टूर प्लैन किया था लेकिन मुझे पता ही नहीं था कि मंडे को स्टैच्यो आप यूनिटी और बाकी सभी अट्रैक्शन्स क्लोज होते हैं इस वज़े से सिर्फ एके दिन हम लोग स्टैच्यो आप यूनिटी घूम पाए तो आप लोग यह मिस्टेक बिल्कुल भी मत कीजिए वैसे तो हमारा चेक-इन टाइम था 12 पीम तो हमने अपना बैगेज होटेल के स्टोरेज रूम में रख दिया और वही से फ्रेश होकर हम लोग हमारा फर्स्ट अट्रैक्शन नवका विहार के लिए चल पड़े सरदार सरोबर नवका विहार का जो पैकेज हमने बुक किया था उसमें स्टैच्यू आप यूनिटी के बस टॉप से पिक एंड ड्रॉप फैसिलिटी भी इंक्लूड थी यह 45 मिनिट्स की राइड थी हमने 9.30 तू 10.15 का टाइम स्लोट बुक किया था वहाँ पर गाइड था जो सराउंडिंग प्लेसे इसको बहुत ही अच्छे से एक्स्प्लेन कर रहा था पार है यहाँ देख आप सबके नजर पाने के पहुत सब्सक्री में ड्रॉप बहुत के लाइड से निज़ाएगे तो यह 45 मिनिट्स की इस राइड में हमने बहुत ही एंज़ाई किया 45 मिनिट्स का खत्म होगे पता ही नहीं चला आप देख सकते वीडियो में कितना ब्यूटिफुल व्यू है हमने वहाँ पे क्रोकोडाई भी देखा 47 सरोवर नौका विहार का टूर हो जाने के बाद हम लोग हमारे नेक्स्ट अट्रैक्शन जंगल सफारी के लिए चल पड़े वहाँ पर फूड कोड भी था तो हमने अपना लंच वही पर किया इस टूर में बच्चों ने बहुत ही एंज़ाई किया वाइल लाइफ देखकर बच्चे लोग बहुत ही खुश हो गए इस जंगल सफारी पर वी में एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगी जिसमें जंगल सफारी के रिलेटेड में पूरी डिटेल दूँगी तो आप मेरा वो वीडियो भी जरूर देखिए जंगल सफारी के एक्जेक्ट ओपोजीट में पेट जोन है वहाँ पर हमने कुछ टाइम स्पेंड किया बच्चों ने गोट, ट्रैबिट, काउ के साथ बहुत ही अच्छा टाइम स्पेंड किया उनको टच करके उन्हें बहुत ही खुशी मिली उनके साथ खेल कर उनको बहुत ही अच्छा फिल हुआ टू पीएम को हम हमारे होटेल बी आरजी बजेट स्टे रिटर्न आए वहाँ पर हमने कुछ देर रेस्ट किया फिर थ्री थर्टी को हम स्टैच्व आप इनिटी के लिए निकल पड़े स्टैच्व आप इनिटी का हमने 4 टू 6 पीएम का स्लाट बुक किया था यहां और एक डिटेल में आपको देना चाहूंगी अगर आप स्टैच्व आप इनिटी की एंट्री टिकिट लेते हैं तो आप Statue of Unity की बसेस में फ्री में ट्रैवल कर सकते हैं तो हमने हमारे होटल के नजदिक जो Statue of Unity का बस स्टॉप है वहाँ से बस कैच करके हम Statue of Unity पहुँच गए फिर हमने Statue of Unity के लिए गेट नमबर 4 से एंट्री ले ली अब फाइनली हम लोग Statue of Unity के अंदर आ चाती है आप अभी वीडियो में देख सकते हैं हम लोग Statue of Unity की तरफ धीरे धीरे बढ़ रहे हैं और हम लोग बहुत ही एक्साइटेड है वर्ल्ड टॉलेस स्टाइचू देखने में जैसे जैसे हम Statue of Unity की तरफ बढ़ रहे हैं वैसे वैसे हमारा एक्साइटमेंट भी बढ़ रहे हम लोग सभी लोग बहुत ही एक्साइटेड है वर्ल्ड स्टॉलेस स्टाइचू आफ यूनिटी देखने के लिए अलो गाईज अब हम लोग आच चुके स्टाइचू आफ यूनिटी आप देख सकते हैं यह सब आफ यूनिटी अब हम आप पहुंचे हैं वर्ल्ड स्टॉलेस स्टाइचू आफ यूनिटी स्टाइचू आफ यूनिटी भारत के प्रथम उपप्रधान मंत्ली तथा प्रथम गुर्फ मंत्ली सरदार्वल्लभ भाई पटेल को समर्पित है सरदार्वल्लभ भाई पटेल इस और ग्रेट फ्रीडम फईटर उनको भारत का ऐरन मैन भी कहा जाता है यह statue आप 7 km के दुरी से भी देख सकते हैं अब हम आ चुके हैं exhibition center और living gallery आप देख सकते हैं अंदर बहुत ही beautiful हैं यह exhibition center और living gallery बच्चे भी यहां बहुत enjoy कर रहे हैं आप लोग देख सकते हैं वीडियो में जो wildlife आपको यहां देखने मिल सकता हैं उनके photos भी यहां पर लगे हुए हैं इस exhibition center में आपको lots of pictures, paintings about the नर्मदा village भी देखने मिलेगा अब हम आ चुके हैं elevator से 45th floor याने की statue के chest level तक हम पहुच चुके हैं और आप देख सकते हैं यहां से नर्मदा river कितनी beautiful दिख रही है statue of unity गुमने के बाद now kids are hungry and we are going at snacks counter और फिर लोटे गे laser light and sound show देखने के लिए at 7 pm laser show से related और एक जानकरी में आप लोगों को देना चाहूंगी कि जब आप statue of unity के लिए ticket book करते हैं तो वहाँ पर 3 options दिखते हैं first not interested, second projection mapping SOU campus and last projection mapping helipad ground तो आप लोगों को second option याने की तो आप projection mapping SOU campus option से लेक करें क्योंकि SOU campus याने की statue of unity के campus से laser show बहुत ही clear view कर सकते हैं और बहुत ही अच्छे से आप laser show को enjoy कर सकते हैं बच्चे लोगों ने laser show को बहुत ही enjoy किया laser show enjoy करने के बाद अब हम लोग हमारे hotel BRG budget stay return जा रहे हैं आप देख सकते हैं return जाने के वक बहार कितना अच्छा view है I hope कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को like share करना ना भूले और मेरे चैनल को subscribe करे Thank you See you soon करें